आज से एक नए तरीके के वीडियो की शुरुवात मैं करना चाहता हूँ ये आपके सजिशन के उपर पूज़ता से बेस्ड होगा कि इसे मैं आगे कंटिन्यू करूँ या इसी पहले वाले के साथ ही खतम कर दूँ ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताईएगा कि इस तरह की सिरीज चालू रखनी है या नहीं रखनी है ये सिरीज में क्या होगा, कैसे मैं इसको वीडियो बनाऊँगा वो आपको मैं थोड़ा ब्रीफ में समझा देता हूँ हमने फार्मकोलोजी पढ़ी है, पढ़ रहे हैं या पढ़ चुके हैं हमने देखा कि ड्रग अलग-अलग सिस्टम पे काम करते हैं जैसे ड्रग एक्टिंग ओन रस्पारिटी सिस्टम, ड्रग एक्टिंग ओन गैस्ट्रो इंटिस्टाइलिल ट्रैक ड्रग एक्टिंग ओन एंडोक्राइन या किसी और सिस्टम पे काम करने वाले ड्रग हर एक drug का अपना एक class होता है और उसी class के respective हमने उसके example भी पढ़े हुए यानि कि स्वासिफिकेशन पढ़ा हुआ है इस classification को हमने उनके active constant के हिसाब से समझा इस series में क्या करने वाले हैं हम उसी class के यानि कि random class का कोई भी एक market product ले करके आएंगे और इस product के basic parts के बारे में बात करेंगे ताकि ये videos मैं medical के student हैं MBBS वाले उनके लिए भी as well as pharmacology पढ़ने वाले किसी भी discipline के बच्चों के लिए काम है कि ये कैसे काम करता है इसकी basics कैसी होती है बहुत short में देखेंगे शुरुवात करने वाला हूँ मैं एक random वीडियो से और यह है हमारा एक marketed product जिसका नाम है OMI आपको नाम से समझ में आ रहा होगा OMI यानि कि ये एक ऐसा drug है जिसको अगर आप किसी medical store में जा करके बोलेंगे मुझे OMI दीजे तो वो आपको ये दवाई दे देगा लेकिन ये OMI कोई drug का नाम नहीं है ये कोई active constant नहीं है ये एक brand नेम है तो इसका active constant कौन सा है इसका active constant अगर आप देखेंगे composition में तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा each hard gelatin capsule content हर एक सब्दों का मैं आपको मतलब बताते हुए चलूँगा इसके composition में लिखा hard gelatin capsule तो इसका क्या मतलब होता है ये एक capsule है और capsule दो तरीके के होते हैं इस तरफ आप इसको देखते जाएगा capsule के दो main type होते हैं एक type होता है आपका soft gelatin capsule और दूसरा होता है आपका hard gelatin capsule तो soft gelatin capsule और hard gelatin capsule में क्या अंतर है soft as its name indicate ये जब इसको आप touch करेंगे तो आपको soft soft feeling होगी और इसकी एक अलग बात ये है कि ये पूरा का पूरा एक ही unit होता है यानि कि आपको यहाँ पे कोई दो अलग अलग section body और cap इस तरह के से दिखाई नहीं देगा इसका example है पुदी नहरा का pearl यानि कि पुदी नहरा की जो हम लोग capsule खाते है वो इस पे आप देखिए या vitamin E का capsule देखिए इसके अंदर active constant जो liquid form में भरा हुआ होता है वो पूरी की पूरी तरह से seal pack होता है इसको आप दो अलग अलग पार्ट में रिवाइड नहीं कर सकते ये soft gelatin capsule का लाता है और hard gelatin capsule जैसा कि ये नाम है ये hard है अगर आप appearance वाइस बात करेंगे तो आपको hard दिखेगा प्लस इसके दो component मिलेंगे एक मिलेगा आपको cap और दूसरा होगा इसका body तो definitely body के अंदर हमारे जो medicament हैं चाहे वो किसी भी form में हो depending on the types of drug भरेवे होंगे चाहे ये तो आपके powder के form में होगा चाहे या आपके granules के form में होगा इनको fill करने के बाद इनको cap से हम cover कर देंगे तो इस तरीके से इसकी दो part हो गई body part और cover part तो ये हमारा heart gelatin capsule होता है इसके अंदर हमारा active constant भरा हुआ होता है active constant मतलब असल में वो यही drug है जो आपको अगर आप लेते हो तो फिर आपके body में वो action देगा जिसके लिए हमने लिया हुआ है यहाँ पर क्या active constant यह हमारा omeprazole omeprazole this is the main drug इसको आप यहाँ से भी देख सकते हो चलिए अब आगया हमारा pharmacology omeprazole कौन सी के डिकरी का drug है omeprazole अगर आपने acid drug के बारे में पढ़ा हुआ है जो हमारे acid restriction को affect करते हैं तो उसमें आपको यह देखने को मिलेगा omeprazole का जो class है यह sub class है वह है आपका proton pump inhibitor proton pump inhibitor मतलब ऐसे drug जो किसको inhibit करते होंगे proton के pump को inhibit करते होंगे मैं आपको ऐसे समझाओंगा यहाँ पे जैसा कोई बच्चा समझा रहा हो और आप इसको आसानी से समझ सकें बिल्कुल layman की भासा में proton pump सबसे पहले पहले word का मतलब समझ लेते हैं ताकि आप इसकी concept को अच्छे से समझ में आ रहा है proton का गने का क्या मतलब है proton का मतलब है जिसके पास positive charge हो H plus के रूप में और pump का क्या मतलब है pump मतलब हाँ वही pump जो आप अपने घर में यूज़ करते हैं जबके भी भी आपको आपके घर के नीचे suppose ये आपका घर है और इस घर के ऊपर कोई टंकी रखी वी है नीचे में आपके basement में पानी रखा हुआ है अब आपको ये पानी इसके ऊपर पहुचानी है टंकी में तो ये तो against the gravitational force हो गया अब यहां से पानी अपने आप उपर तो नहीं जा सकती हाँ ये बात सही है कि उपर से पानी नीचे अपने आप आ जाएगी मिना कैसी pump के बट हम बात कर रहे हैं इस वाले case में यहां पर आपको pump के दुरत पड़े ही ये pump क्या करता है ये pump force पुली इस पानी को ऊपर against the gravitational force पहुचाता है तो ये pump का काम हो गया अब हगर हम यह देखें तीसरा जो इसमें लिखा हुआ है inhibitor जिसे मैंने down arrow से represent किया है मतलब ये इसके काम को कम कर रहा होगा इसके काम के speed को inhibit करने का काम कर रहा होगा तो असल में proton pump inhibitor का क्या मतलब हुआ इसका मतलब है ऐसे drug जो कि इस proton के pump को यानि कि एक ऐसे pump जो कि proton को supply कर रहा होगा इसको inhibit करेंगे तो इससे क्या होगा इससे क्या हम अपने activity देख सकते है आपको वो सीब समाज में आ जाएगी पहले इसका हम concept को समझ लेते है basic polypant को कर लेते है ये किस class का drug है ये class है हमारा anti-secretory anti-secretory कहने का क्या मतलब है ऐसे drug जो कि secretion को inhibit करते होंगे secretion किसके respect में secretion acid के respect में acid क्या है ये एक ऐसा digestive juice है जो हम जो कुछ भी खाते हैं GIT में इसे digest करने का काम करता है तो इसी digestion के purpose के लिए required होता है acid लेकिन कई कारणों में से जैसे अगर आप बोलो अधिक खालिया हो spices खालिया हो या फिर gastro, isofagal, reflux, disease, gerd ऐसे case में जब हमारे sphincter में lose हो गया हो तो ये reflux में gas यानिकि acid हमको बहुत तदब परिशान कर रहा होगा ऐसे case में हमको इसको acid की quantity को कम करनी है और इसके दो तरीके होते हैं या तो इसको आप neutral कर दीजिए या तो इसके secretion को inhibit कर दीजिए omeprazole हमारा इसी category drug है anti-secretory यानिकि secretion को inhibit करने का काम करता है secretion किसका HCl का HCl कैसे बनता है यह rough में समझा रहा हूँ आपको बहुत chemistry नहीं पढ़ाने है वाला HCl बनता है digestive juice H++Cl माइनस के combination से तो यह देखिए HCl के बनने के लिए क्या चाहिए H++Cl चाहिए इसको कुछ ऐसा लिखा जाए दोनों तरफ direction से देखिए तो HCl टूटेगा तो इसमें टूटेगा और यह दोनों जूडेंगे तो HCl में बनके आ जाएंगे तो यह हमारा एक basic concept हुआ जब कभी भी हम cell के respect में बात करते हैं तो यह अगर हमारा cell है और यह हमारा एक co-transporter है तो यह जो potassium है यह ओके-ओके हो मतलब सही quantity में हो तब तो कोई दिक्कत नी बहुत ही अच्छी बात है लेकिन अगर इसकी quantity जादा हो रही हो तो हमको भी problem होगी हमको SDT होगी, हमको GERD की problem होगी और भी कई सारे associated problem होगे तो हमको उनको inhibit करना है हमारा जो omeprazole है which is a category of proton pump inhibitor जैसे मैंने कहा तो यह pump ही तो है यह तो diagram मैंने आपको बना के दिखा यह pump है, इसी proton pump मतलब हमारा proton का आना जो इसके through हो रहा है एक pump के through इसी को अगर हम inhibit कर दें यहाँ से इसको देखिए, जो H plus आ रहा था इसको मैंने इस तरीके से गायब कर दिया जब H plus ही available नहीं होगा तो CL किसके साथ bind करेगा और जब CL bind नहीं करेगा तो हमारा HCL का जो formation हो रहा था यहाँ पे अब देखिए वो कहा होगा, गायब हो गया न तो इससे acid नहीं बनेगा access में और हमारा जो problem acid की वज़े से वो हमको देखने को नहीं मिले, कि that problem will be dissolved, तो यह हुआ हमारा Omeprazole के काम करने का तरीका यह हमारा brand name हो गया, आगे के point को मैं आपको और explain कर दूँ ताकि general public पे अगर देख रहा हो तो साथ साथ समझ चले, Omeprazole के आगे देखिए, आप लिखा हुआ है Indian Pharmacopeya, short में लिखा हुआ है IP, इसका मतलब है, यह एक access Pharmacopeya को follow करता है जिसमें हमारा इंडियन Pharmacopeya included है इसका जो concentration है, वो है 20 mg और एक्जिपेंट add किया गया है, एक्जिपेंट क्या मतलब होता है, एक्जिपेंट ऐसे agent होते हैं, जिनकी खुद की कोई therapeutic value नहीं होती मतलब इक कोई दवाई नहीं है, इनको अगर आप add करोगे, तो यह अपना कोई pharmacological effect नहीं देंगे, मतलब inert substance है, यह केवल bulg को बढ़ाने के लिए use करते हैं, इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ quantity में देखेंगे qs, जिसका मतलब होता quantity sufficient, इसको sq नहीं लिखते हैं sufficient quantity नहीं लिखते हैं, इसको quantity sufficient, तो यह हो गया हमारा आज का product OMI के बारे में अब यहाँ पर एक और चीज, जो आपको जाननी चाहिए, कि यह जो Omeprazole है, इसको हमको कब लेना होता है कितना लेना होता हुआ तो मैं आपको कभी नहीं बताऊंगा कब लेना है, यह आपको empty stomach लेना है, ताकि आपके जो gastro-destyle में acid का secretion होने वाला हो उससे आप initial level पर suppress कर सकें इसका use अधिक मातर में नहीं करिएगा क्योंकि कई सारे और जो medicines होते हैं, जिनको आप साथ में ले रहे होते हैं उनको काम करने के लिए GI पे acid का environment चाहिए होता है और अगर आपने यह डवाई ले ली, बिना किसी से पूछे, बिना किसी आपको indigent की problem भी हो सकती है अगर आप access में बिना किसी doctor के prescription के use करेंगे तो यहाँ पे यह भी बताना आवशक है कि कोई भी drug के काम करने के एक specific तरीक्या और उसका specific motive होता है और इस drug का specific motive है वह आपके acid के section को कम करना तरीका है कि यह जो proton हमारा pump के through आ रहा है इसको inhibit कर देना ताकि इसके through H plus यानि के proton की availability को inhibit किया जा सके तो यह रहा छोटा सा explanation जिसमें दो चीज़ें cover हो गई एक तो द्रग के बारे में भी cover हो गया दुसरा आपके pharmacology regarding omeprazole यानि की anti-secretive drug यानि की proton parameter वो भी cover हो गया बाकि आप बताए कमेंट बॉक्स में कि आपको और ऐसी वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए अगर आप हाँ बोलेंगे तो वीडियो की शुरुवात हो जाएगी और नहीं तो इसी के साथ thank you so much for this video नमस्कार टिक केर